हेलो एवरीवन, आज डेट है 10 फरवरी और the Hindu news analysis में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम The Hindu की इंपॉर्टेंट न्यूज को प्रीलिम्स और मेंस के पर्सपेक्टिव से डिस्कस करेंगे। इस न्यूज़पेपर की pdf का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है या फिर आप direct Telegram channel Volcano IAS Academy को सर्च करके वहां से भी pdf को डाउनलोड कर सकते हो। First news, ED searches offices of digital news platform. जो हमारा इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट है उन्होंने मंगलवार को एक सर्च ऑपरेशन कंडक्ट करवाया digital news platform News Click और उसके अलावा और सारे जो प्लेसेज है वहां पर, क्योंकि हमारे ईडी को ये लगता है कि पिछले तीन साल में तीस करोड़ से ज़्यादा रुपए ओवरसीज मतलब विदेशों से हमारे यहाँ पर आए हैं और ये जो डिजिटल प्लेटफॉर्म है उनको सपोर्ट किया गया है, ऐसे आरोप लगाए गए हैं इन digital news platform News Click और इसके अलावा जो सेवरल अदर प्लेसेज हैं उनके ऊपर। तो उसी की जांच करने के लिए रेड डाली गई। तो अब हम देख लेते हैं कि ईडी क्या है। इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट जो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंडर आता है, एक मई 1956 को इसका फॉर्मेशन किया गया था और जो भी हमारे इंडिया में एक तरीके से इकोनॉमी से रिलेटेड जो भी रिस्क है उन सबको जांच करने का काम करता है ED. Next news, Supreme Court relief arrest for Tharoor senior journalist. सबसे पहले कॉन्टेक्स्ट की बात करेंगे। 26 जनवरी को जो फार्मर प्रोटेस्ट हुआ था तो इन सारे लोगों ने अपने ट्विटर हैंडल पे एक ट्वीट कर दिया था और वो ट्वीट बार बार रिट्वीट किया गया कि दिल्ली पुलिस के द्वारा जो फार्मर्स प्रोटेस्ट कर रहे हैं उसमें से दिल्ली पुलिस के हाथों से एक फार्मर की डेथ हो गई है। बाद में दिल्ली पुलिस ने इनके ऊपर केस किया कि आपने मिस इन्फॉर्मेशन फैलाने की कोशिश की है, लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट ने रिलीफ दिया है कि उनको अभी गिरफ्तार नहीं किया जाएगा। ये जो केस है वो शशि थरूर जो कांग्रेस लीडर हैं, इसके अलावा छह सीनियर जर्नलिस्ट जिनका नाम है इनका नाम है राजदीप सरदेसाई, अनंतनाथ, परेश नाथ, विनोद के जोस, मृणाल पांडे और जफर आगा, इनके खिलाफ ये केस किया गया था। तो इसमें हमारे जो सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया है तुषार मेहता, उन्होंने ये इस ट्वीट को दिया है कि होरेंडियस इफेक्ट हो सकता था इसका, कि लोग जो वायलेंस क्रिएट हुआ और भी ज़्यादा बढ़ करके और भी क्रिटिकल हालत हो सकती थी, हमारे देश की जो सॉवरेंटी है, सिक्योरिटी है, उसके लिए एक परेशानी क्रिएट हो सकती थी। अब सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया क्या होता है? देखो, सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया जो हमारे अटर्नी जनरल ऑफ इंडिया होते हैं उनके सबऑर्डिनेट होते हैं। सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया का टर्म होता है थ्री इयर्स को। और देखो जो अटर्नी जनरल ऑफ इंडिया है ना, उसका तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में वर्णन किया गया है आर्टिकल 76 के तहत, लेकिन जो सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया है वो स्टेचुरी पोस्ट है, मतलब इनका कॉन्स्टिट्यूशन में वर्णन नहीं किया गया है, इनको सबऑर्डिनेट पोस्ट है अटर्नी जनरल ऑफ इंडिया को हेल्प करने के लिए।
नेक्स्ट न्यूज, उत्तराखंड में जो त्रासदी हुई, ट्रेजेडी हुई, उससे रिलेटेड है। वन नाइन्टी सेवन लोग अभी तक मिसिंग हैं और थर्टी टू लोग चमोली में जहां पर एक ग्लेशियर बस्ट हुआ उन लोगों की डेथ हो चुकी है। तो देखो इस आर्टिकल में ये बताया गया है कि उन लोगों को ढूंढने के लिए जो हमारा एनडीआरएफ की टीम है, इसके अलावा जो आईटीबीपी की टीम है, वो दोनों मिलकर के रेस्क्यू ऑपरेशन चला रहे हैं। एनटीपीसी की एक टनल बनाई जा रही थी, उस टनल में जो मलबा आकर के घुस गया उसकी वजह से जो लोग हैं वो इसमें गायब हो गए हैं, उनके बारे में अभी इंफॉर्मेशन नहीं मिल पा रही है। आईटीबीपी 1962 में जब इंडिया और चाइना का वॉर हो रहा था उस समय इंडिया चाइना बॉर्डर को सिक्योर करने के लिए इसका निर्माण किया गया था, ठीक है। और जो एनडीआरएफ की टीम है वो डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए काम करती है। ग्लेशियर बस्ट हुआ, ग्लेशियर बस्ट होने से वहां पर धौलीगंगा और ऋषिगंगा जो रिवर है उनमें जो पानी की मात्रा है एक तरीके से, क्योंकि जो नीचे जो सिल्टेशन साथ में ग्लेशियर बस्ट हुआ तो सिर्फ पानी नहीं आया, उसके साथ में मलबा भी आया। मलबा आने की वजह से जो नदियों का एक तरीके से जो उनकी एक पावर होती है, कैपेसिटी होती है, उससे ज़्यादा पानी आ गया। पानी आने की वजह से फ्लैश फ्लड आ गई। फ्लैश फ्लड क्या होती है कि जितनी पावर है, कैपेसिटी है रिवर की, अगर उससे ज़्यादा पानी आ जाता है तो वो फ्लड के रूप में कन्वर्ट हो जाता है, क्योंकि नदी की पावर ही नहीं है कि इतनी ज़्यादा को वो अपने यहाँ पर कंटेन कर सके। तो उसमें एक तरीके से जब फ्लैश फ्लड आ गई तो जो वहाँ पर बहुत सारे कंस्ट्रक्शन वर्क किए जा रहे थे, जैसे एनटीपीसी का पावर प्रोजेक्ट वहाँ पर बनाया जा रहा था, उन सब में जो कंस्ट्रक्शन थे वो सब डिस्ट्रॉय हो गए। नेक्स्ट न्यूज, देखो यहाँ पर न्यूज है हमारी आर्मी से रिलेटेड। आर्मी ने एक ऐसी स्पेशलिस्ट यूनिट तैयार की है डॉग की, जिसमें पहली बार कास्पर और जाया नाम के जो फर्स्ट डॉग उनको ट्रेन किया गया है कि वो लोगों के स्वेट से, मतलब पसीने से, और जो यूरिन वेस्टेज होता है उसके थ्रू पता लगा सकेंगे कि वो कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव है या फिर नहीं है। हालांकि ऐसा नहीं है कि सिर्फ उन्हीं की उन्हीं की जांच के ऊपर निर्भर रहा जाएगा, उसके बाद में टेस्ट करवाए जाएंगे और ये सब कुछ एक प्रोसीजर होगा। लेकिन फास्ट टेस्ट करवाने के लिए स्पेशली आर्मी के जो लोग हैं जिनके ऊपर ध्यान रखा जाए और पता लग जाए कि स्वेट से और जो उनके यूरिन वेस्ट से उनसे पता लगाने के लिए इन लोगों को, इन डॉग्स को ट्रेन किया जा रहा है। आगे और भी ज़्यादा डॉग्स को इसमें ट्रेन किया जाएगा। इन ये जो डॉग है ना कास्पर और जया, जब इनको ट्रेनिंग दी जा रही थी तो इन्होंने जितने भी लोगों का सेंसिटिव क्रिएट किया कि ये लोग कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव हो सकते हैं, तो उसमें बहुत ज़्यादा sixty to seventy percent positive chance हुए कि जिनको पॉजिटिव डिक्लेयर किया गया था उन लोगों का जब रिजल्ट टेस्ट किया गया कोविड नाइन्टीन तो उसमें भी वो लोग पॉजिटिव पाए गए।
नेक्स्ट न्यूज दिल्ली से रिलेटेड है। नाइन मंथ्स के बाद में नाइन मंथ्स के बाद में हमारी जो दिल्ली है, हमारी जो कैपिटल है, उसमें कोविड नाइन्टीन की वजह से कोई भी डेथ नहीं हुई है। लास्ट ऐसा हुआ था ग्यारह मई दो हज़ार बीस को, जब कोविड नाइन्टीन की वजह से दिल्ली में कोई भी डेथ नहीं हुई थी। नेक्स्ट न्यूज एडिटोरियल पेज से है, यहाँ पर कुछ डाटा दे रखे हैं, उनको हम डिस्कस कर लेते हैं। मैनुअल स्कैवेंजिंग के डाटा यहाँ पर दे रखे हैं, कंपैरिजन कर रखा है दो हज़ार ग्यारह से दो हज़ार पंद्रह तक दो सौ छियासठ लोगों की डेथ हुई थी, लेकिन दो हज़ार सोलह से दो हज़ार बीस तक तीन सौ चालीस लोगों की डेथ हो गई। क्यों हुई ये डेथ? सीवर लाइन को क्लीन करते हुए और सेप्टिक टैंक को क्लीन करते हुए इन लोगों की डेथ हो गई। अट्ठाईस परसेंट इंक्रीज हुई है लोगों की डेथ में, मतलब जो संख्या है उसमें अट्ठाईस परसेंट तक इंक्रीमेंट हुआ है। यहाँ पर दिखाया गया है, डाटा दे रखे हैं कि कौन से स्टेट में सबसे ज्यादा डेथ हुई है। देखो बासठ हजार तीन सौ चौंतीस लोग काम करते हैं मैनुअल स्कैवेंजिंग के दौरान, मैनुअल स्कैवेंजर्स के रूप में काम करते हैं। उनमें से सबसे ज्यादा जो लोग हैं वो यूपी से रिलेटेड हैं, पैंतीस हजार तीन सौ आठ। उसके बाद में महाराष्ट्र से हैं, फिर उत्तराखंड से, फिर राजस्थान में, फिर कर्नाटका, असम, वेस्ट बंगाल, कर्नाटका के बाद में कर्नाटका, असम, आंध्र प्रदेश, वेस्ट बंगाल, केरला, एमपी। यहाँ पर देखो ये डाटा दे रखे हैं कि मैनुअल स्कैवेंजिंग के काम में लोगों की कितनी संख्या कौन से स्टेट से रिलेट करती है। अब यहाँ पर डेथ की संख्या दे रखी है कि पिछले पाँच साल 2016 से 2020 तक 340 लोगों की डेथ हुई है। उनमें से सबसे ज़्यादा जो डेथ हुई है वो यूपी से रिलेट करते थे, यूपी के लोग थे वो। उसके बाद में महाराष्ट्र, यूपी, फिर तमिलनाडु, फिर दिल्ली, फिर महाराष्ट्र, फिर गुजरात, फिर हरियाणा, कर्नाटका, पंजाब, वेस्ट बंगाल, बिहार, पंजाब के बाद में आंध्र प्रदेश है और केरला का सबसे लास्ट में यहाँ पर दे रखा है। उसके बाद में भी बहुत सारे स्टेट है जिनमें बहुत कम संख्या है लोगों की, मतलब वहाँ से लोग मैनुअल स्कैवेंजिंग में कम लोग मतलब मिले हुए हैं, जुड़े हुए हैं, इस काम में अपना वर्क करते हैं। अब यहाँ पर डिक्लेयर किया गया है, यहाँ पर चार्ट दे रखा है कि जिन लोगों की डेथ हुई है ना, उनको कंपनसेशन नहीं मिल पाया है। देखो महाराष्ट्र में बत्तीस लोगों की डेथ हुई, लेकिन उनमें से तीस लोग ऐसे हैं, तीस लोगों की फैमिली ऐसी है, मतलब 93.75% लोग महाराष्ट्र से विक्टिम की फैमिली जिनको अभी तक कोई कंपनसेशन नहीं प्राप्त हो पाया है। हमारी जुडिशरी ने बोला है कि उन्नीस सौ तिरानवे से जनवरी दो हज़ार बीस के बीच में जो लोगों की डेथ हुई सेप्टिक टैंक्स को और सीवर्स को क्लीन करते हुए, उनको अभी तक कोई भी कंपनसेशन नहीं दिया गया है। यहाँ पर सीवर क्लीनिंग डेथ को दिखाया गया है इस पर, और इधर दिखाया गया है कंपेंसेशन पेंडिंग। तो महाराष्ट्र में सबसे हाईएस्ट कंपेंसेशन पेंडिंग है। केरला, कर्नाटका, तमिलनाडु, इनमें डेथ तो देखो तमिलनाडु में डेथ खूब हुई है, लेकिन जो कंपेंसेशन है वो ठीक ठाक टाइम पर यहाँ पर मिल गया है।
नेक्स्ट न्यूज है, यहाँ देखिए, नेक्स्ट न्यूज है राज्यसभा से रिलेटेड। फर्स्ट न्यूज राज्यसभा। देखो राज्यसभा के तीन मेंबर जो जम्मू एंड कश्मीर जो वर्तमान में यूटी बन गया है, पहले एक स्टेट था, वहां से तीन मेंबर्स को विदाई दी गई है, मतलब उनका जो टेन्योर है वो कंप्लीट हो गया है। अब राज्यसभा में जम्मू एंड कश्मीर यूटी से कोई भी रिप्रेजेंटेटिव नहीं है और जब तक वहां पर जो स्टेट असेंबली के इलेक्शन नहीं होंगे तब तक वहां से कोई भी रिप्रेजेंटेटिव नहीं होगा। अब राज्यसभा के बारे में यहाँ बताया गया है, तो राज्यसभा के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हम देख लेते हैं। देखो राज्यसभा को हमारे जो पार्लियामेंट है उसका अपर हाउस और काउंसिल ऑफ स्टेट्स के नाम से भी जाना जाता है। सिक्स ईयर इसका टर्म होता है और हर दो साल में एक तिहाई जो सदस्य हैं, इसके मेंबर्स हैं, उनकी जो एक तरीके से जो मेंबरशिप है वो खत्म हो जाती है। इसमें ट्वेल्व मेंबर्स को प्रेसिडेंट के थ्रू नॉमिनेट किया जाता है और जो इसके हेड होते हैं, मतलब इसके चेयरमैन होते हैं, जो हमारे इंडिया के वाइस प्रेसिडेंट होके वो ही राज्यसभा के चेयरमैन होते हैं। अब देखो बहुत सारे स्टेट पीसीएस होते हैं ना, उनमें पूछ लिया जाता है कि कौन से राज्य में कौन सी कितनी संख्या है, मतलब राज्यसभा में कितने लोग रिप्रेजेंटेटिव होते हैं उस राज्य से। तो ज़्यादा राज्यों के हमें ध्यान रखने की जरूरत नहीं है। स्पेशली पूछा जाता है जिस जिन राज्यों में या जिन यूटीज में एक एक रिप्रेजेंटेटिव है, तो स्पेशली हमारे जो नॉर्थ ईस्ट के स्टेट है ना, वहां पर एक रिप्रेजेंटेटिव होता है राज्यसभा में वहां के स्टेट से। अगर हम बात करें आ, मतलब कंपैरिजन में असम से, असम नॉर्थ ईस्ट में ही है लेकिन वहां पर राज्यसभा की सीटों की संख्या सात है। इसके अलावा अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, मेघालय, सिक्किम, गोवा, हमारे गोवा स्टेट है वहां पर, पुदुचेरी यूटी है वहां से, यहाँ से देखो एक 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 रिप्रेजेंटेटिव है। इसके अलावा बहुत सारे यूटी ऐसे भी हैं जहां से कोई रिप्रेजेंटेटिव नहीं है, जैसे अंडमान और निकोबार आइलैंड से, दादरा एंड नगर हवेली से, दमन एंड दीव से, लद्दाख यूटी जो नया बना है जम्मू एंड कश्मीर को बाइफर्केशन करवा के, और लक्षद्वीप, ये जो यूटी है यहाँ से कोई भी रिप्रेजेंटेटिव नहीं है राज्यसभा में। तो ये राज्यसभा के बारे में इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को हमने देखा। नेक्स्ट न्यूज है Lokpal panel minutes need to need not to be need not be disclosed. देखो एक राइट टू इंफॉर्मेशन एक्टिविस्ट है अंजलि भारद्वाज, उन्होंने जो हमारा सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन है वहां से जानकारी मांगी कि आप लोकपाल सिलेक्शन जो कमेटी है उसकी जो मीटिंग्स है उसकी जो जानकारी है आपको उसको डिस्क्लोज करो। लेकिन जो गवर्नमेंट है जो हमारे सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन है उन्होंने ये बोला कि हर चीज डिस्क्लोज करने की नहीं होती। तो उन्होंने आयरनी में ये बात बोली है कि लोकपाल तो खुद गवर्नेंस में ट्रांसपेरेंसी क्रिएट करने के लिए आपने लोकपाल की जो पोस्ट है उसको क्रिएट किया है और आप उसी को एक तरीके से बंद कर रहे हो कि उसका कैसे प्रोसीजर होगा, कैसे उसको अपॉइंट किया जाएगा, उसकी जो कमेटी है उसके बारे में आप न्यूज़ मतलब एक तरीके से सबके साथ शेयर नहीं करना चाहते। तो यहाँ पर हम देखेंगे सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन क्या होता है। देखो, जो सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन है उसको राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट 2005 के तहत बना गया था और ये एक स्टेचुरी बॉडी है। अब स्टेचुरी बॉडी क्या होती है? स्टेचुरी बॉडी वो होती है जिसका कॉन्स्टिट्यूशन में कोई वर्णन नहीं है, मतलब नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी होती है और इसको एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के थ्रू बनाया जाता है स्टेचुरी बॉडी को। अब सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन में एक तो होता है चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर और 10 से ज्यादा मतलब मैक्सिमम 10 इंफॉर्मेशन कमिश्नर हो सकते हैं। एक चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर होता है और 10 इस इंफॉर्मेशन कमीशन होते हैं। इन लोगों को अपॉइंट किया जाता है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा। किनको? जो सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन के जो मेंबर होते हैं उनको प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा अपॉइंट किया जाता है। लेकिन प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को भी रिकमेंडेशन मिलती है एक कमेटी के द्वारा। उस कमेटी के जो चेयरमैन होते हैं वो पीएम होते हैं। उसके अलावा उसमें leader of opposition of Lok Sabha होते हैं और एक यूनियन कैबिनेट मिनिस्टर होते हैं जिनको पीएम के द्वारा ही अपॉइंट किया जाता है। ये कमेटी होती है तीन लोगों की जिसको पीएम चेयरपर्सन होते हैं। वो रिकमेंडेशन देती है प्रेसिडेंट को और प्रेसिडेंट बाद में इनको अपॉइंट करता है। नेक्स्ट जो न्यूज है यहाँ देखिए, देखो ट्विटर और हमारी जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है उसके बीच में टसल चल रही है। 26 जनवरी को बहुत सारे ट्विटर हैंडल जिनके ऊपर मिस इन्फॉर्मेशन फैलाई गई, तो गवर्नमेंट ने आप बोला कि इन सारे ट्विटर हैंडल को और ये जो हैशटैग है उनको आप बैन कर दीजिए। पहले ट्विटर ने बैन भी कर दिया, लेकिन कुछ समय बाद में बहुत सारे जो ट्वीट किए गए थे और सारे जो ट्विटर हैंडल है उनको रिस्टोर कर दिया गया। हालांकि जो गवर्नमेंट है उन्होंने बोला है कि आपने हमारा आईटी एक्ट 2000 जिसका सेक्शन 69 ए है उसको ब्रेच किया है, तो आपके ऊपर बहुत सारे जो स्ट्रिक्ट पनिशमेंट आपके ऊपर लगाए जाएंगे। अब हमारी जो बहुत सारे मिनिस्टर्स और मिनिस्ट्री जो हैं वो हमारे इंडियन मेड एक ऐप है कू, उसकी तरफ ट्रांसफर हो रहे हैं। ये जो इंडियन ऐप है कू, ये हमारे जो आत्मनिर्भर इन आत्मनिर्भर ऐप इनोवेशन चैलेंज जो लास्ट ईयर हुआ था गवर्नमेंट के द्वारा, उसमें ये बनाया गया था। नेक्स्ट जो न्यूज है यहाँ पर देखिए, देखो कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक की वजह से जो हमारे पीएम हैं उनकी विदेशों में कोई भी विजिट नहीं हो पाई, मतलब वो फॉरेन विजिट पर नहीं जा पाए। तो अब बोला जा रहा है कि उनकी जो फॉरेन विजिट है वो दोबारा से स्टार्ट होंगी। इसमें बताया गया है कि पहली जो विजिट होगी वो बांग्लादेश के लिए होगी। इसके अलावा वो यूरोपियन यूनियन से सबमिट करने जाएंगे। एक तरीके से जो हमारा ट्रेड एग्रीमेंट चाह रहे हैं कि यूरोपियन यूनियन कंट्रीज के साथ में हमारा ट्रेड एग्रीमेंट साइन हो जाए। यूरोपियन यूनियन एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें 27 कंट्रीज एक साथ मिलकर के उन्होंने इस संगठन को अपनी पावर दे रखी है कि आप हमारे ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा हमारी सिक्योरिटी को लेकर के, हमारी जो बॉर्डर को कैसे मैनेज करना है, इसके अलावा और भी एग्रीमेंट आप दूसरे देशों के साथ में भी हमारे लिए साइन कर सकते हो। ये यूरोपियन यूनियन है ये, क्योंकि देखो जो वर्ल्ड वॉर सेकंड हुआ था उसके बाद में उस समय जो यूरोपियन कंट्रीज है वहाँ पर बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ था। उसके बाद में यूरोपियन कंट्रीज को लगा कि हमें हमारी स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी और शांति के लिए, पीस के लिए काम करना चाहिए। इसके बाद में ही ये जो यूरोपियन यूनियन है वो अस्तित्व में आया था। उन्नीस सौ इक्यावन में सबसे पहले एक आ, मतलब एक ऑर्गेनाइजेशन के तहत इसको बनाया गया। बाद में उन्नीस सौ सत्तावन में इसका नाम चेंज करके यूरियन यूरोपियन इकोनॉमिक कम्युनिटी के नाम से इसका नाम चेंज कर दिया गया और बाद में उन्नीस सौ तिरानवे में इसको यूरोपियन ट्रीटी के नाम से भी इसको जाना जाता है। ये यूरोपियन यूनियन अस्तित्व में आया और दो हज़ार नौ में जो लिस्बन ट्रीटी है उसके तहत इसको और ज़्यादा पावर दी गई इसके मेंबर कंट्रीज के द्वारा कि आप हमारे लिए बहुत सारे कानून बना सकते हो। इंडिया के साथ में इसके ट्रेड एग्रीमेंट के लिए जो एक प्रोसीजर चल रहा है वो काफ़ी समय से चल रहा है, लेकिन कुछ चीज़ों पर एक दूसरे के साथ में सहमति नहीं बन पाई, जैसे टैरिफ एग्रीमेंट। इंडिया ये चाहते हैं, यूरोपियन यूनियन कंट्री चाहते हैं कि इंडिया फ्री कर दे हमारे यहाँ जो डेयरी प्रोडक्ट्स हैं उनको और जो वाइन बनती है उनको, और इंडिया में कोई भी टैरिफ उस पर ना लगाया जाए। लेकिन इंडिया ये बोलता है कि अगर आप डेयरी प्रोडक्ट्स बहुत सस्ते दामों पर हमारे यहाँ भेजोगे तो हमारा जो डेयरी प्रोडक्ट्स है वो तो एकदम से ख़त्म ही हो जाएगा। दूसरा इसमें बताया गया है कि जी सेवन जो ग्रुप है उसको भी इंडिया को स्पेशल इनवाइटी के रूप में इनवाइट किया गया है। जून में ग्यारह से तेरह इसकी मीटिंग होगी। G seven countries I M F international monetary जो फंड है उसके अकॉर्डिंग जो एडवांस इकोनॉमीज हैं वर्ल्ड की वो इसके सदस्य हैं और उन्नीस सौ पचहत्तर में ये ग्रुप बना था। बाद, बाद में इसमें रशिया भी शामिल हो गया था, लेकिन बाद में रशिया को इससे हटा दिया गया है। Canada, France, Germany, Italy, Japan, UK और यूएस इसके सदस्य हैं जी सेवन कंट्रीज के। ठीक है, नेक्स्ट न्यूज है, देखो फॉरेन पेज से न्यूज है। फर्स्ट न्यूज है डब्ल्यू एच ओ को लेकर के। डब्ल्यू एच ओ की टीम आई थी चाइना में, चाइना का जो वुहान प्रोविंस है वहां पर पता लगाने के लिए कि कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक की शुरुआत कैसे हुई थी। तो उन्होंने चार पॉसिबिलिटीज डिक्लेयर की हैं WHO की टीम ने कि डायरेक्ट ट्रांसमिशन हो सकता है वाइल्ड लाइफ से, या फिर जो इंटरमीडिएट होस्ट हैं उनके थ्रू भी ट्रांसमिशन हो सकता है, वा, वाया कोल्ड चेन प्रोडक्ट्स के थ्रू भी ट्रांसमिशन हो सकता है, या फिर लेबोरेटरी लीक भी हो सकता है। उन्होंने वुहान का जो वायरोलॉजी सेंटर है उसकी विजिट की, लेकिन कोई भी ऐसे नहीं मिले उनको साक्ष्य प्रूफ नहीं मिल पाए कि जो लेबोरेटरी है उससे वहाँ पर लीक हुआ था या फिर लेबोरेटरी में कोविड नाइन्टीन जो वायरस है उसके ऊपर सर्च किया जा रहा था। डब्ल्यू एच ओ यू एन की स्पेशलाइज एजेंसी है, सात अप्रैल 1948 को एस्टेब्लिश किया गया था, हेडक्वार्टर जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। नेक्स्ट न्यूज है म्यांमार सॉरी श्रीलंका से रिलेटेड। हमारे साउथ में जो इंडियन ओशियन है वहाँ पर एक आइलैंड नेशन के रूप में श्रीलंका एस्टेब्लिश है। वहाँ पर देखो 2009 में कोल्ड वॉर सॉरी सिविल वॉर खत्म हो गया था, लेकिन उसके बाद में भी जो वहाँ पर तमिल जो माइनॉरिटीज में है उनके खिलाफ जो एक तरीके से एट्रोसिटीज होती है, उनको परेशान किया जाता है, वो रिस्टोर नहीं हो सके हैं। श्रीलंका के नॉर्थ और ईस्ट वाले जो रीजन जहां पर तमिल लोग रहते हैं वो चाहते हैं कि उनके राइट्स को सिक्योर किया जाए, इसके लिए फिर से एक मार्च कंडक्ट किया गया है। सबसे पहले हम थोड़ा बैक हिस्ट्री में जाएंगे। देखो श्रीलंका में उन्नीस सौ तिरासी से 2009 तक सिविल वॉर चला था और ये जो सिविल वॉर चला था उसको हेड किया था liberation tiger of Tamil Eelam, जिसको तमिल टाइगर या फिर लिट्टे के नाम से भी जाना जाता है। वो चाहते थे कि नॉर्थ ईस्ट वाला जो रीजन है वहां पर तमिल बाहुल्य क्षेत्र हो जाए और सिर्फ तमिल लोग वहां पर रहें और उस एरिया को वो इलम स्टेट के नाम से डिक्लेयर करना चाहते थे। सिंगलीज श्रीलंका में डोमिनेटेड है और सिंगलीज के द्वारा ही श्रीलंका की गवर्नमेंट ज़्यादातर चलाई जाती है और उन्हीं के थ्रू रेगुलर डोमिनेट जो गवर्नमेंट है श्रीलंका की उसके उसकी उन्हीं के द्वारा डिस्क्रिमिनेशन और वायलेंट प्रोसिक्यूशन किया जाता है जो तमिल वहां पर माइनॉरिटी है उनके खिलाफ। ठीक है, तो वो तमिल जो लोग हैं वो चाहते हैं कि उनका जो भी राइट्स हैं उनको सिक्योर किया जाए श्रीलंका गवर्नमेंट के द्वारा। तो ये आज का हमारा डिस्कशन था, कई इंपॉर्टेंट न्यूज़ को हमने डिस्कस किया। Okay, thank you.